Hello friends, welcome to my channel Abid Shaikh. आज मैं करने वाला हूं O General के 3 Ton के Cassette AC के unboxing एंड रिव्यू। तो इस मॉडल के Cassette AC में हमारा क्या क्या फीचर्स दिया गया है दोस्तों, इन सब के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। और हमारे एसी के अलावा हमारा एक्स्ट्रा क्या क्या देखने को मिलता है इस एसी में, तो इन सब के बारे में आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो मैं रेगुलरली आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो ये हमारे सामने O General के Cassette AC का इंडोर है दोस्तों। तो इसका अभी हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे। तो इससे पहले हमारे कार्टून के ऊपर में कुछ डिटेल्स वगैरह इसकी दी हुई है, तो इसको हम लोग देख लेते हैं। तो ये इसके स्टिकर में कुछ इसका मॉडल सीरियल वगैरह दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। और इसका यहाँ पे देख सकते हैं 52 kg यहाँ पे लिखा हुआ है। ये इसका इंडोर का सिर्फ वेट है दोस्तों, 52 kg। और इस साइड में आप देख सकते हैं हमारा सुपर पावर सुपर क्वाइट लिखा हुआ है, और रियल में इसका सुपर पावर कूलिंग है दोस्तों। और ये चलता भी एकदम साइलेंटली है, मतलब किसी तरह का कोई साउंड नहीं है इस एसी में। तो इस बॉक्स को अभी हम लोग ओपन कर रहे हैं दोस्तों, ओपन करके दिखाते हैं कि इस इंडोर का लुक कैसा है। तो इसको फटाफट अभी हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो हमारे साथ हमारे टेक्नीशियन है जो इसको अभी ओपन कर रहा है। तो इसके बगल में आपको एक इंडोर दिख रहा होगा दोस्तों जो ओपन है अभी। तो इस जगह पे हमारा 3 एसी इंस्टॉल होने वाला है, तो जिसमें से हमने 2 को ओपन कर लिया है। तो ये हमारा तीसरा एसी है, तो इसको भी हम लोग फटाफट ओपन कर लेते हैं। तो ये हमारा कॉपर का पाइप है दोस्तों जो हमारे एसी में कनेक्ट होगा इंडोर टू आउटडोर में। तो इसको ओपन करते हैं। तो यह हमारा ओपन हो चुका है। तो इसके ऊपर में ये हमारा डायग्राम दिया हुआ है दोस्तों। ये एसी इंस्टॉल जहाँ पे होगा तो वहाँ पे इसका इस डायग्राम को लगा के वहाँ पे एक्यूरेट हम साइज वहाँ पे नाप सकते हैं और नाप के इसको कटिंग कर सकते हैं दोस्तों। अगर आपका सीलिंग वहाँ पे फॉल सीलिंग बना हुआ है तो उस फॉल सीलिंग को एक्यूरेट नाप के हम कटिंग कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि कितनी अच्छी तरीके से इस एसी को पैक किया गया है, ताकि हमारे इंडोर में किसी तरह का डैमेज वगैरह ना हो लाने ले जाने में। ये लकड़ी का पट्टी वगैरह दे के साइड साइड में इसको काफ़ी मजबूती से पैक किया गया था। तो इसको अभी हम लोग फटाफट ओपन कर लेते हैं, इस सबको हटा देते हैं तो आपको क्लियर दिखेगा ये एसी। तो इन सबको अभी हम लोग हटा लेते हैं। तो इसके ऊपर में ये प्लास्टिक का पन्नी लगा हुआ है, इसको भी हम लोग हटा लेते हैं। तो इसका लुक कुछ इस तरह आपको देखने को मिलता है दोस्तों। ये इसका लुक काफ़ी खूबसूरत लग रहा है दिखने में दोस्तों, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। अगर ये एसी आपके सीलिंग पे लग जाता है तो और भी खूबसूरत लगेगा आपका सीलिंग दोस्तों। और जो इसका कूलिंग करने का काम है वो तो करेगा ही। तो ये इसका O General का यहाँ पे लोगो लगा हुआ है, देख सकते हैं। तो इसके साथ में कुछ यहाँ पे सामान वगैरह दिया हुआ है एक्स्ट्रा, या देख सकते हैं इसका वायर वगैरह दिया हुआ है। और इसके साथ में ये रिमोट है दोस्तों। तो इसके से ये वायर से कनेक्ट होकर ये रिमोट चलता है दोस्तों। तो ये इसके रिमोट के बारे में आप लोगों को बताऊंगा।
तो इसको अभी रहने देते हैं। तो इसके ऊपर के कवर को हमने ओपन किया है, तो आप देख सकते हैं इसका फ़िल्टर दिख रहा है। ये हमारा ब्लैक कलर का इसमें फ़िल्टर दिया हुआ है। तो ये तो अभी हमारा क्लीन है दोस्तों। जब आप इस एसी को यूज कीजिएगा तो आपका 4-5 महीने में आपका इसमें डस्ट आने लगेगा दोस्तों। तो इसको आपको निकाल के इस फ़िल्टर को आपको क्लीन करते रहना पड़ता है, तभी आपका कूलिंग जो है आपका मेंटेन रहेगा। तो इसके ऊपर में जो हमारा कैबिनेट लगा हुआ है इसको भी हम लोग ओपन करेंगे दोस्तों। ओपन करके आपको दिखाते हैं कि इसका अंदर का लुक कैसा है। तो हमारे साथ हमारे टेक्नीशियन है जो इसको अभी ओपन कर रहा है। इसके चारों कोने में हमारा स्क्रू लगा हुआ रहता है। इसको स्क्रू को हम लोग खोलेंगे तो आपका ये कैबिनेट हमारा पूरा का पूरा ये बाहर आ जाएगा। तो इसको ओपन करके आपको दिखाते हैं इसका लुक कैसा है। तो इसको फटाफट हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो इसके ऊपर के कैबिनेट को हमने ओपन कर लिया दोस्तों। ओपन करने के बाद इसका लुक कुछ इस तरह आपको देखने को मिलता है। तो इस तरह से भी हमारा एसी काफ़ी खूबसूरत लग रहा है देखने में। ये इसका ब्लोअर है दोस्तों। इसका ब्लोअर का भी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी मजबूत इसमें ब्लोअर लगा हुआ है। इसका मोटर भी हाई स्पीड का इसमें मोटर लगा हुआ है दोस्तों। और ये इसका कूलिंग कॉइल है। इसका कूलिंग कॉइल भी हमारा प्योर कॉपर का इसमें कूलिंग कॉइल लगा हुआ है। और कॉपर के होने का यही फ़ायदा है दोस्तों, इसमें लीकेज का जो प्रॉब्लम है बहुत ही कम आता है। और इस साइड में ये हमारा हुक दिया हुआ है दोस्तों, इसी में फंस के हमारा एसी हैंग होता है और इसको काफ़ी मजबूत बनाया जाता है। ये स्टील का होता है क्योंकि इसी में हमारा एसी का जो लोड होता है वो सारा इसी पे होता है दोस्तों। और ये हमारा एसी से थोड़ा सा पाइप निकला हुआ है दोस्तों। इसमें देख सकते हैं नट वगैरह सब लगा हुआ है। तो एसी में जो हमारा कॉपर का पाइप लगता है दोस्तों, तो उसका एक छोर हमारे इसी में कनेक्ट होता है। और इस साइड में हमारा ड्रेन लाइन है दोस्तों। एसी का जो पानी ड्रेन होता है वो इसी से होके हमारा ड्रेन होता है दोस्तों। तो ये भी हमारा इसका भी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। और ये हमारे इंडोर के पीसीबी वायरिंग का यहाँ पे डायग्राम दिया हुआ है दोस्तों, कैसे कैसे हमारे पीसीबी में वायर कनेक्ट किया गया है। तो इसका सभी यहाँ पे डायग्राम वहाँ पे बनाया गया है, आप वहाँ से देख के समझ सकते हैं। और इस स्टिकर में हमारा मॉडल सीरियल वगैरह लिखा हुआ है दोस्तों। इसमें रेफ्रिजरेटर R410 number का इस एसी में हमारा गैस फिल किया गया है। तो इस इंडोर में जो भी हमारा डिटेल्स वगैरह लिखा हुआ था, इसके सभी डिटेल्स के बारे में हमने आपको बता दिया। तो इसके आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इससे हमारा जो भी एक्स्ट्रा सामान वगैरह निकला था इसके बारे में आपको बता देता हूँ। ये हमारा वायर और रिमोट है, इसके बारे में आपको बाद में बताता हूँ। और ये हमारा इंसुलेशन कवर है दोस्तों। और इसमें देख सकते हैं हमारा नट वगैरह दिया हुआ है। ये हमारा एसी इंस्टॉल करते समय हमारा यूज होता है। और ये हमारा इंसुलेशन कवर है, जहाँ पे हमारा इंडोर में पाइप कनेक्ट होता है तो उस जगह पे इसको लगाया जाता है। और ये हमारा वायर है और ये रिमोट है दोस्तों। इसको निकाल के आपको दिखाते हैं। इस तरह का रिमोट आपने पहले कभी नहीं देखा होगा किसी एसी में। तो ये काफ़ी इसमें बड़ा रिमोट दिया गया है, काफ़ी खूबसूरत भी लग रहा है देखने में। तो इसके ऊपर का कवर है, इसको हमने हटाया तो देख सकते हैं इसका बटन्स वगैरह काफ़ी सारे दिए गए हैं। इसके सभी बटन्स का अलग अलग यूज है।
तो इसका डिस्प्ले भी काफ़ी बड़ा है दोस्तों। तो इस तरह का रिमोट आपने पहले किसी एसी में नहीं देखा होगा। ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसका डिज़ाइन भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। तो इसके आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अब हम लोग आ गए हैं अपने आउटडोर की तरफ। अब इस आउटडोर की अनबॉक्सिंग करेंगे दोस्तों और देखेंगे कि इस आउटडोर का कैसा लुक दिया हुआ है। इससे पहले हमारे इस बॉक्स पे हमारा कुछ डिटेल्स वगैरह दिया हुआ है, इसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा मेड इन थाईलैंड यहाँ पे लिखा हुआ है। ये O General Ac हमारा थाईलैंड का प्रोडक्ट है दोस्तों। और ये हमारा आउटडोर का वेट जो है हमारा 88 kg का हमारा ये हमारा आउटडोर का वेट है दोस्तों। और ये हमारा मॉडल सीरियल वगैरह इस साइड में भी दिया हुआ है दोस्तों। इसके बैक साइड में भी हमारा वही है, मॉडल सीरियल वगैरह दिया हुआ है। तो इस बॉक्स को भी हम लोग ओपन करेंगे, ओपन करके देखते हैं कि हमारा इसका लुक कैसा है हमारे आउटडोर का। तो इसको अभी हम लोग फटाफट ओपन कर लेते हैं। तो इसके बॉक्स को हमने ओपन कर लिया दोस्तों। ओपन करने के बाद इसका आउटडोर का लुक कुछ इस तरह आपको देखने को मिलता है। तो ये भी हमारा काफ़ी खूबसूरत लग रहा है दिखने में। और यहाँ पे रेफ्रिजरेटर R410 लिखा हुआ है, इस नंबर का हमारा गैस इस एसी में हमारा फिल किया गया है। और ये हमारा O General का यहाँ पे लोगो लगा हुआ है। और इस साइड में हम देखें तो इसके नीचे साइड में हमारा इसका स्टिकर लगा हुआ है। इसके स्टिकर में हमारा कुछ डिटेल्स वगैरह दिया हुआ है, इसको भी आपको दिखा देते हैं। ये हमारा मॉडल सीरियल वगैरह यहाँ पे दिया हुआ है। और ये एसी हमारा 7.5 एम्पियर ये हमारा लोड लेता है दोस्तों। और इसमें हमारा R410 number का 2 kg gas इसमें फिल किया गया है। और ये हमारा कवर है दोस्तों, इसमें बल्ब वगैरह को कवर किया गया है इस कवर से। तो इसको भी हम लोग हटा लेते हैं दोस्तों, हटा के दिखाते हैं। तो ये हमारा बल्ब है, ये भी हमारा प्योर कॉपर का होता है दोस्तों। इसमें हमारा पाइप, कॉपर का पाइप जो होता है इसमें कनेक्ट होता है। एक छोर हमारा इसमें कनेक्ट होता है दोस्तों, और एक छोर जो हमारा इंडोर से जो पाइप निकला हुआ है थोड़ा सा, एक छोर हमारे उसमें कनेक्ट हो जाएगा। तो इसके कवर को अभी हम लोग लगा देते हैं दोस्तों। और इसके बैक साइड में चलते हैं, इसके बैक साइड लुक को देखते हैं। तो ये हमारा कंडेंसर कॉइल है दोस्तों, देख सकते हैं ये कितना बड़ा इसके कंडेंसर कॉइल इसमें लगाया गया है। और ये भी हमारा प्योर कॉपर का होता है दोस्तों, आप देख सकते हैं ये हमारा प्योर कॉपर का है। और इसके आउटडोर के ये कंडेंसर के हीट को आपको सेंस करने के लिए यहाँ पे सेंसर लगाया गया है। तो इस तरह से ये हमारा बैक साइड का ये लुक दिखता है दोस्तों। और ये हमारा साइड का लुक है, ये हमारा साइड में इस तरह से हमारा डिजाइन किया गया है इस एसी को। तो इसके आउटडोर और इंडोर में जो भी इसका डिटेल्स वगैरह दिया होता है दोस्तों, इसके सभी डिटेल्स के बारे में हमने आपको बता दिया है। और इस Cassette AC को कैसे इंस्टॉल किया जाता है दोस्तों, इस पर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, वो वीडियो भी आपको 1-2 दिन में मिल जाएगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो मैं रेगुलरली अपने चैनल पे आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलता है अगले वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय।